सहारा रेगिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है जहां भ्यांकर गर्मी के तेज और कर्म हवाए इस बंजर जमीन को और भी खतरनाग बनाती है तो आज हम देखने वाले हैं सहारा रेगिस्तान में सर्वाइब करने वाले ऐसे पांस जनौरों के बारे में नमबर वन पर आते हैं ओस्टीज यानिकी सुत्रमुर्ग ओस्टीज को दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी माना जाता है इसकी लंबाई धाई मीटर से उची हो सकती है और इनका वजन 145 केजी तक हो सकता है सरीर के साथ साथ इनके अंडे भी काफी भारी होते हैं इनके अंडो का वजन लगबग 2 केजी के बराबर होता है सहारा रेजिस्तान में पानियों की खिलत रहती है इसी वज़ा से ओस्टी सुबह साम पत्तियों का सेवन करते हैं क्योंकि उस समय उसमें नमी होती है भारी सरीर के वज़े से ये ओट तो नहीं पाते लेकिन अपने लंबे पैरों से ये 70 किलोमेटर प्रति घंटा की रहतार से दोड़ सकते है इस लिस्ट के दूसरे नमबर पाते हैं फैनिक फॉक्स सहारा डिजर्ट में पाए जाने वाले ये फॉक्स दुनिया के सबसे छोटे फॉक्स होते है जो अपने बड़े कानों की वज़े से पैचानी जा सकते हैं इसकी लंबाई लगबग 2-3 फीट तक हो सकता है और इसका वज़न 3 केजी से लेकर 13 केजी तक हो सकता है ये फॉक्स 32 किलोमेटर प्रति घंटा की रहतार से दोड़ सकते हैं ये अपने भोज़न के लिए छोटे मोटे कीडे और चीडियो के अंडे का पसंद करते हैं ये फॉक्स छोटे होने के साथ सफ क्यूट भी होते हैं तीसरे अमबर पर हमारे आते हैं ओंट यानि कि कैमल सहरा रेगिस्तान का नाम हो और केमल का नाम ना है ये तो नामकिन है इन केमल की लंबाई लगबग 10 से 12 फिट तक होती है वही इनका वजन का देखा जाए तो 400 से 600 के जी तक होता है इस बंजर रेगिस्तान में 32 किलो मीटर से ज़्यादा डेली चलने की वज़स से ही इन्हें रेगिस्तान का जहाज के नाम से जाना जाता है और इतना चलने के बाद भी ये बिना खाय भी ये हफ्तों तक जिन्दा रह सकते हैं चोथे नमबर पाते हैं हमारे साइड विंडर स्नेक सहरा रेगिस्तान में रहने वाले जानोरों की बात हो और साइड विंडर स्नेक की बात ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता ये रेगिस्तान में रहने वाला दुनिया का सबसे जहरीला साप है जो इनसान को मारने की काभिलियत रखता है ये साप 29 किलोमीटर परति घंटा की रफ़तार से चल सकता है और ये तीर्शा भागने के लिए जाने जाते हैं ये सिकार पर नज़ा रख ले के लिए अपने पूरे सरीर को रेत के अंदर दबा देता है और आखे बाहर रखता है इस लिष्ट के पाचवे नमबर पर आता है एडेक्स एंटलोफ ये जानवर हीरन के परजातिका होता है ये हीरन बिलुक्त होने के करगार पे है क्योंकि इसकी संख्या अब 450 की करीब में बची हुई है इसको पहचानने की खासियत इनके बड़े बड़े सींग होते हैं जो 72 सेंटीमीटर तक होते हैं इनको खाने में घास और पतिया ज़्यादा फायदेमंद होता है इनके पैर बाकी हिरन के मताबिक थोड़ा छोटा होता है और इनका खूर बड़ा होता है जिनसे इनको रेगिस्तान में चलने में सहायक होता है इनका रंग गर्मियों में सफेद और सर्दियों में हलका भू करदें